नमस्कार दोस्तों आज मैं फिर टैरिस पे आई हूँ और यह देखी शिमला मिर्ची में कितने अच्छे-च्छे प्लावर आ रहे हैं और यह देखिए अनार पे भी फ्लावर आ रहे हैं पर जो चिडिया है वो छोड़ती नहीं है इनको न यह रहे और मिर्ची-विर्ची आपको दिख रहा होगा ने जगा जगा किन्नों लगे में राज हलका सा बादल हो रहा है यह देखे तरककडी की बेल पर ना यह इस तरह से चेडिया जो है नुक्षान भोत करती है देखे ड्रम में जगा जगा इनोंने काट के डाले में हैं तो करूं क्या मैं कुछ समझ में अब हम तोड़ते हैं बेंगन यह देखे जाए तो एक और इदर बड़ा वैसे तो गुच्छों में लग रहे हैं पर यह ज़्यादा बड़े वाले हैं नहीं इसलिए इनको अभी तोड़ लेगे एक देखे गुच्छों में तो काफी सारे लगी नहीं है इसके अंदर पर अब ही मैं निकालूंगी नियन को और अब यह टैड़ी पीछे-पीछे हो रहा है यह देखिए मेरी अंगूर की बेल कितनी सुंदर चल रही है और आपको मैं दिखाओं तो यह देखो साइज देखो अच्छा कासा और इसमें मुझे लग रहा है कीड़े लग यह हां कीड़े लग यह मतलब स्प्रे करना पड़ेगा मैं सोच रही थी अभी जल जाएगा एक एरा किड़े लगए हैं फ्रेंड इन में तेन में नीम वयल केस्पे करना पड़ेगा और एक एरा पेड़ सौरी पैंगन दो तीन उदर हैं वो भी निकाल लेते हैं कि दो पेड़ों से हमें यह इतने सारे बैंगन मिल गए है मतलब हमारे लाइक सबजी ने आराम से निकल जाती है यह भरते वाले वैंगन थे इनका कलर भी थोड़ा सा इन से अलग एक एरा नीचे सारी निकाल लो एक बार इसके न सर्दियों में पेड़ एक दम बेकार हो गए थे मैंने एक वीडियो डाला तो उसमें दिखाया था मैंने इनकी कटिंग करी हैं तो कटिंग के बाद यह देखो इन्होंने कितनी इस बारा पेड़ लेकिन इसमें एक यह है चोटा सा चलो इसको बड़ा होने देते हैं तो यह इन तीन चार पेड़ों में से उधर से हमें मिल गए हैं कुछ मैने छोड़ दी हैं कुछ इस पे भी छोड़ दी हैं और यह देखो कटिंग करने के बाद जो यह हिस्सा है यह उटाओ आ गया अब आईए देखिए सभी में नया फुटाओ आ रहा है और अब इनमें काफी फ्रूटिंग होगी तो यह पेड़ तो वैसे भी बेकार हो गए थे तो क्यों ना इनकी कटिंग करके देख ली जाए देखिए इधर भी यह बैंगन बनने लग रहा है काटे व को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स